तो अब हमें क्या करना है, अब हमें अलग, अगला discount निकालना है। तो Flipkart ने पहला discount ये निकाला था, पहली कंडीशन ये थी Flipkart की कि कॉस्ट जो है अगर बीस हज़ार से कम होगी तो पाँच परसेंट का discount देंगे तो हमने पाँच परसेंट का discount निकाल लिया Flipkart के सेल से। अब दूसरा जो कंडीशन है वो ये है कि हमें क्या करना है, उन्होंने ये कहा कि अगर आपने जो परचेजिंग की वो बीस हज़ार रुपए से लेकर के चालीस हज़ार रुपए के बीच में किया अगर आपने परचेजिंग टोटल कॉस्ट की तो हम आपको सात परसेंट का discount देंगे। तो अगला जो है हम क्या करेंगे एलसिफ चला देंगे, ठीक है। एलसिफ में हम क्या कर देंगे कंडीशन, बहुत इजी है क्योंकि हमें कॉस्ट से कैलकुलेट करना है। तो कॉस्ट अगर हमारी क्या है, ग्रेटर देन और इक्वल टू ट्वेंटी थाउज़ेंड है and cost is less than cost is less than और इक्वल टू क्या है, चालीस हजार, लेस देन और इक्वल टू कितना है, फोर्टी थाउज़ेंड, तो हमें क्या मिलेगा, discount जो मिलेगा। तो हम ये पूरा का पूरा ऊपर से कॉपी कर देते हैं क्योंकि हमें सिर्फ फॉर्मूला चेंज करना है, बाकी सारी चीजें सेम रहेंगी। तो हम यहाँ से इसके जो अंदर का कंटेंट है उसको कॉपी कर देते हैं, discount को यहाँ चेंज कर देते हैं, पाँच की जगह पर हम यहाँ पर सात परसेंट कर देंगे, ठीक है। एफ क्यों लिख रहा है मैंने बता दिया था, क्योंकि फ्लोट में जब भी आप वैल्यू रिप्रेजेंट करते हैं जावा में तो आपको कंपाइलर को बताना होता है कि ये फ्लोट वैल्यू है, लास्ट में स्मॉल एफ लिखना पड़ता है, ठीक है, नहीं तो बाय डिफॉल्ट वो उसको डबल समझ लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर discount हमने निकाल लिया, कॉस्ट से अगर 0.07 मल्टीप्लाई कर देंगे तो सात परसेंट इसका कैलकुलेट हो जाएगा, वो discount में स्टोर हो जाएगा। और फिर जो कॉस्ट है उससे अगर हम discount माइनस कर देंगे तो हमारा बचा हुआ पैसा हमको पता चल जाएगा, तो हमारा वो आउटपुट आ जाएगा। इसी तरीके से हम अगली कंडीशन बना लेते हैं, हम इस पूरी की पूरी कंडीशन को कॉपी कर लेते हैं और सिर्फ कंडीशन में चेंजेस कर देंगे। तो अगली जो कंडीशन है वो ये है Flipkart की कि अगर आपने चालीस हजार रुपए से लेकर के, अगर आपने चालीस हजार से लेकर के सत्तर हजार के बीच में शॉपिंग की है तो हम आपको discount देंगे पूरे के पूरे दस परसेंट, ठीक है। तो हमने यहाँ पे दस परसेंट कर दिया, मतलब कि अगर कॉस्ट को हम जीरो पॉइंट वन जीरो से मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है, तो हमारा दस परसेंट निकल करके आ जाएगा अमाउंट का, ठीक है, और वो discount में स्टोर हो जाएगा, तो ये डिस्काउंटेड अमाउंट निकल के आ जाएगा। फिर कॉस्ट से वही सेम फॉर्मूला है, अगर हम माइनस कर देंगे तो हमारा discount निकल के आ जाएगा। हमने discount को डिस्प्ले कर दिया, हमने टोटल को डिस्प्ले कर दिया, ठीक है। फिर लास्ट जो कंडीशन है तो उसको हम भी चला लेते हैं। लास्ट कंडीशन क्या है, लास्ट कंडीशन ये है कि अगर कॉस्टिंग जो है, वहाँ पे सिर्फ़ एक ही कंडीशन दिया है कि अगर आपका जो अमाउंट है, अगर वो सत्तर हज़ार के ऊपर है तो हम आपको पूरे के पूरे जो डिस्काउंट देने वाले हैं वो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का देने वाले हैं। तो सत्तर हज़ार के ऊपर की अगर आप शॉपिंग करते हैं तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का discount same, formula is same, calculation is same, तो डिस्काउंट निकल आएगा। टोटल कॉस्ट से डिस्काउंट को माइनस कर देंगे तो हमारा जो कॉस्ट हमें जो टोटल जो फ्लिपकार्ट को पे करना है वो हमें पता चल जाएगा। तो सभी में फॉर्मूला तो सेम रहेगा सिर्फ़ <clears throat> क्योंकि परसेंटेज का डिफरेंस है डिस्काउंट का, तो वो सारा यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं हम लोग, उसको हम डिस्प्ले कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे कि अब इसको एक बार और एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं प्रोग्राम को। ठीक है, तो अभी भी यहाँ पर एक ब्रैकेट मिसिंग बता रहा है, bracket missing at twenty thousand और फोर्टी थाउज़ेंड वाले में। ओके ठीक है, ट्वेंटी फोर्टी थाउज़ेंड वाले मिसिंग इसलिए बता रहा है क्योंकि यहाँ पर जावा में जो एंड के लिए ऑपरेटर यूज किया जाता है, हमने एंड एंड डायरेक्ट लिख दिया है, एंड के लिए ऑपरेटर यूज किया जाता है ये वाला। ठीक है, तो ये सारी जगह पर मुझे चेंज करना पड़ेगा, एंड ऑपरेटर ये वाला यूज होता है। ठीक है, अब इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं प्रोग्राम को। तो ये देखिए वही वाला आ रहा है, पहला वाला आंसर आ रहा है 950 और एटीन थाउज़ेंड फिफ्टी, तो 950 डिस्काउंट था और 18,050 जो है आपको देना था, क्योंकि यहाँ पे कॉस्टिंग जो आपने दे रखी थी, जो आपने शॉपिंग की वो उन्नीस हजार रुपए की की थी। अब यहाँ पर हम इसको मैं चेंज कर लेता हूँ, आप यूजर में इनपुट भी करवा सकते हैं स्कैनर लेकर के। मैं यहाँ पर वैल्यू और थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, मैं छप्पन हजार की शॉपिंग कर लेता हूँ। ठीक है, तो मैंने किया फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज की शॉपिंग। अब देखते हैं मुझे डिस्काउंट कितना मिलेगा। ठीक है, तो हम लोग मैनुअली भी कैलकुलेट करके देखेंगे। अब मुझे डिस्काउंट मिल रहा है फिफ्टी सिक्स हंड्रेड का और मेरा टोटल जो कॉस्ट मुझे फ्लिपकार्ट को देना पड़ेगा वो पचास हजार चार सौ आएगा। That means fifty thousand, fifty six thousand की शॉपिंग करने का मतलब ये हो गया कि मैं दस परसेंट के ब्रैकेट में आ जाऊँगा। ठीक है, कितने में आ जाऊँगा? टेन परसेंट के स्लैब में आ जाऊँगा, टेन परसेंट वाले में, क्योंकि जो इन्होंने रेंज दे रखी है वो चालीस हजार से लेकर के सत्तर हजार के बीच में दे रखी है टेन परसेंट वाला स्लैब, ये वाला। तो ये वाला लूप एग्जीक्यूट होगा, ये वाली कंडीशन जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी यहाँ पर। इस वाली कंडीशन में forty thousand to seventy thousand के बीच में कंट्रोल इसके अंदर आएगा और टेन परसेंट उसका निकालेगा। तो अगर हम देखें कैलकुलेटर से भी कैलकुलेट करके देख लेते हैं, अगर हम अगर हम क्या करें कि ठीक है, तो इसको हटा देते हैं।
हिस्ट्री को हटा देते हैं, यहाँ पे नॉर्मल इसको कर देते हैं। हमें क्या करना है, हमने अमाउंट कितना दिया था? फिफ्टी सिक्स तो फिफ्टी सिक्स थाउज़ेंड का अगर हम शॉपिंग करते हैं और इसका अगर हम दस परसेंट निकालते हैं मतलब ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो से अगर इसको मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो ये देखिए फिफ्टी सिक्स हंड्रेड का डिस्काउंट आ जाएगा, ठीक है? जो कि हमारे प्रोग्राम ने हमको बताया फिफ्टी सिक्स हंड्रेड का डिस्काउंट हो गया और अगर हम इसी से टोटल कॉस्ट को माइनस कर दें मतलब छप्पन हज़ार को अगर इससे माइनस कर दें या छप्पन हज़ार से इसको माइनस कर दें, ये देखिए पचास हज़ार चार सौ, ठीक है? माइनस इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने जो है रिवर्स माइनस किया है, डिस्काउंट को कॉस्ट से माइनस कर दिया, उसको आप निगलेक्ट कर दीजिए। Fifty thousand four hundred rupees आपको पे करना पड़ रहा है। इस प्रोग्राम को फिर से मैं रन करके एक बार आपको दिखा देता हूँ, आउटपुट भी यही आ रहा है। दैट मीन्स कि हमारा प्रोग्राम का जो एग्जीक्यूशन है वो बिल्कुल सही है, दिख रहा है? तो आप कोई भी अमाउंट डाल के चेक कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर हम अमाउंट अब चेंज कर देते हैं, इसको सत्तर हज़ार के ऊपर कर देते हैं। सपोज़ मैंने शॉपिंग जो है वो अस्सी हज़ार रुपए की कर ली, ठीक है? तो एट्टी थाउज़ेंड की अगर हम शॉपिंग कर लेंगे तो हम सबसे highest bracket twelve point five percent discount के लिए एलिजिबल हो जाएँगे, दिख रहा है? तो जब आप सत्तर हज़ार के लिए आप कर लेंगे तो वैल्यूज डिफरेंट आ जाएँगी, एट्टी थाउज़ेंड के ऊपर चला जाएगा तो कॉस्टिंग, ठीक है? वैल्यूज थोड़ी और चेंज कर लेते हैं, फोर्टी फाइव थाउज़ेंड कर देते हैं। फोर्टी फाइव थाउज़ेंड नहीं, हमने थोड़ा और कम करते हैं ताकि हम भी पहला वाला कंडीशन, सेकंड वाली कंडीशन को चेक कर लें, तो हम इसको थर्टी फाइव थाउज़ेंड कर देते हैं, ठीक है? तो ये सेकंड वाली कंडीशन में आ जाएगा बीस हज़ार से चालीस हज़ार, मतलब सेवन परसेंट डिस्काउंट के लिए एलिजिबल हो जाएगा। तो ये देखिए, ठीक है? तो पैंतीस हज़ार का अगर आप सात परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा टू फोर फाइव ज़ीरो। तो ये देखिए थर्टी फाइव थाउज़ेंड का अगर हम निकाल के देखें, ठीक है, थर्टी फाइव थाउज़ेंड का अगर हम ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन अगर हम निकालते हैं तो ये देखो आ जाएगा चौबीस हज़ार पचास रुपये, चौबीस हज़ार दो हज़ार चार सौ पचास रुपये, दो हज़ार चार सौ पचास रुपये वो आ जाएगा और टोटल कॉस्टिंग आ रही है आपकी बत्तीस हज़ार पाँच सौ पचास, मतलब जो आपका बच रहा है वो बत्तीस हज़ार पाँच सौ पचास बच रहा है, ठीक है, क्लियर? तो यहाँ।